आयुरुवेद के अंदर इस माइग्रेन के इलाज के बारे में क्या कहा गया है पाइन आयुरुवेद में मैं दो प्रकार से इसको डिवाइड करना चाहूंगी एक तो प्रिवेंट्शन है और दूसरा क्योर है ठीक है जनरली आगे के वीडियोस में हमने देखा आए कि जो पित्त डॉमिनेटिंग नेचर वाले होते हैं गुजराती में हम बताते हैं कि मार डालो तोड डालो पोड डालो है ना जो चाहते हैं वो करने वाले बहुत ही अंदर से एंग्जियस परस्नालिटी अ दियार हेविंग गुड को लीडर्शिप क्वालिटी बट जो चाहते हैं उसमें वो दिमाग लगाये रखते हैं तो उनका नेचर इतना डॉमिनेटिंग होता है इतना वाइड भी होता है कि एक बार सोचा एक बार ठान लिया कि यह मुझे करना है और इतने बजे करना है तो वह वह करके ही रहेंगे तो जनरल यह ऐसा है कि ऐसे नेचर वाले को जो ज़्यादा सोचते हैं तत्व चिंतक है राइटर्स है इंटर्णली भी उनकी सोच चलती ही रहती है ऐसे लोगों को यह डिसीज होने की पॉसिबिलिटी बहुत ही ज्यादा है दूसरी महत्वा की ची रगुलारीटी में ते नहीं है वैसे लोगों को भी यह चीज होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है कई लोग ट्रावलिंग ज्यादा करते हैं डूप में जाधा जाना होता है रात को जगना जाना होता है वैसे लोग भी भी दे आर मोर प्रॉन टु डिस टूसरी जो यह कौशनरी बेस मैं ऐसा मानती हूँ कि हर एक जो भी माइगरेंग के लिए ज्यादा होने की पॉसिबिलिटीज है या तो जिनको आगे कभी अटेक फिल हुआ है उनको अपने डेली रुटीन में दो चीज़ को इन्वाल करनी चाहिए एक है प्राणायाम डेली अनुलोम विलोम ब्रामरी शितली शितकारी जिसमें दिमाग शांत हो सके थोड़ा हम अपने हाप में उतर सके अपने आप पे कॉंसेंट्रिट कर सके वैसे प्राणायाम डेली बेजिस पे उनको करने चाहिए दूसरी महत्वा की चीज है प्रिकॉशन में भी इतना ही कारगत है और वैसे वह है गाई का गी का नस्या नस्या यानि नाक में गाई के गी की बुंदे डालना गाई का गी लेलो थोड़ा लुक वार्म कर लो इंडाइक हीट से उसको गरम करने के बाद एकाट ड्रॉप आप हथेली पे डालके देखो ज्यादा गरम नहीं हुआ है सर को थोड़ा गी की आप डाय सकते हो वह डालने के बाद लंबी सांस लो जस्ट कभी आपको गले में फील होता है कि गले में घी आ रहा है तो आप उसको थूख सकते हो और लंबी सांस लेके 10 मिनित तक आप सोई रहो इससे कहते हैं गाई का गी का नस्या गो गृत नस्या आयर्वेट में इतनी अच्छी तरह से बताया है कि उद्वा मूला मदह शाखव मुरुशयम पूरुशं विदुह मूला प्रहारिनह स्तस्माद रोगान शिग्रतरम जये एक आदमी की आप कल्पना कर रहे हो तो जैसे उपर मूल है और नीचे शाखा है सर के भाग में आदमी का व्रुक्ष का मूल है और नीचे की और शाखा है मूल पे प्रहार करोगे तो जो भी साखा में डिसीज है वो अपने आप चले जाएंगे वैसे नाक को पूरे सर का द्वार बनाया है नासा ही शिरशो द्वारम यहां से जो गाय के गी के बुंदे करती है आपके माइग्रेंटी प्रिक्वेंसी द्यूरेशन यह सब को गाय का गी का नस्य मैंनेज करेगा अगर आपको गाय का गी सूट नहीं हो रहा है तो आप पील का तेल यूज कर शकते हो टेस्टरोल यूज करते हो कुछ भी लिपेड रिच माटिरियल आप डाल सकते ह हो एक जो मैंने बताया कि प्रिकॉशन बेस हमें क्या चेंज करना है दूसरा प्राणयाम और नस्य को अपने डेली रूटिंग में आपको ले लेना है और उसके अलावा आईरवेद में बहुत सी अच्छी दवाईया होती है जैसे ब्राम्मी शंख पुस्पी तगर जटाम मासी वच्चा यह सब दवाईया की दो प्रापर्टीज है एक वेदना स्थापक वेदना स्थापक यानि कि आपका जो पेइंग है उसको रिलीव करता है और दूसरा है मेध्य यानि आपकी याददास्त बढ़ाता है ब्रेंग में यह दवाई की वज़े से खुन का परिब झाल